इसकारिक्रम के प्रायूजक है डॉक्टर और्थो आयूर्वेदिक ओईल और कैप्सुल अब दर्ध भी घुटने टेकेगा नमस्कार स्टेट बुलिटन में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ नलीनी सिंख पालेवाल पुलिटन के शर्वाथ करते हैं घबर जbridgeरकंट के पूरव दिवगंत सिक्षा मंत्री रहे सवरगियन जगर्नाथ महतो की पहली पुन्यती ठीके अफसर पर दिवेंगत पूर्व सिक्षा मंतरी जगरनात महतों के बकारों जिले के अंतरकर चंद्रपुरा में इस्थित पैत्रिक गाउं अलारगो में श्रद्धांजली सभा कायोजन किया गया इस श्रद्धांजली सभा में राजिके मुख्यमंतरी चंपई सोरेन मंत मंतरी बसंत सोरेन पूर्व मुख्यमंतरी हेमन सोरेन की पतनी कलपना सोरेन ने मौके पर पहुंचकर जगरनात महतों को श्रद्धांजली दी इस दोरान बड़ी संख्या में इस थानी लोग भी वहां मौजूद रहे सभी लोगों ने जगरनात महतों के लिए कारें को हम जारखंड को बहतर जारखंड बना सकते हैं और लोगों के लिए बहतर तरीके से काम कर सकते हैं साथी मुख्यमंतरी चंपई सोरेन ने कहा कि जगरनात महतों की सोच यहां के लोगों के लिए थी उन्होंने इस्थानिय नीती बनाने के काम किये थे साथी और 1932 को एक प्रश्ट्री से देखती है और सरकार बनने पर उसका इस्तमाल करती है बीजेपी के राश्ट्री प्रवक्त आजय अलोक ने पूर्व मुख्यमंतरी हमन सोरेन और उनकी पार्टी जामूमो पर हमला बोला है उन्होंने कहा कि जारखंड के लोगों ने बड़ी उमीद के पर उनकी जमीन की रक्षा करेंगे पर आज स्थिती ये है कि जामूमो जमीन मारो मौरचा बन चुका है वही आधिवासी के हैतों के रक्षा करने के बजाए ये मौरचा जमीन लूट में शामिल हो गया है इस मोर्चा के सरदार जमीन लूट के चलते जेल में हैं वहीं सहानुभूती बटोरने में लगे हुए हैं साथ आपको बता दें कि देश का इतिहास बताता है कि सजाय आफ़ता नेताओं को फिर सहानुभूती नहीं मिलती अजयालोक ने पाटी काराले में पत्रकारों से वारता करते हुए कहा कि जमीन लूट के मामली में हेमन सोरेन के बच्पन के दोस्थ अभी शेक पिंटू ने गवाई दी है इसके बाद से वे असुरक्षत महसूस कर रहे हैं चिपते फिर रहे हैं वहीं ऐसे में उनकी अपील राज सरकार से है कि उन्हें अतिरिक्त सुरक्षा दी जाए साड़े आठ एकड़ जमीन की तरह जाने कितनी जगहों पर हेमन्त की जमीन होगी जब बच्पन के दोस्त पिंटू तक को नहीं छोड़ रहे तो राज में किसक को छोड़ेंगे बोकारो का शहरी इलाका बुद्धी जीवियों का इलाका माना जाता है और ऐसे बावजूद इसके यहां मद्दान प्रतिशत काफी कम रहता है इसे को ध्यान में रखते हुए बोकारो जिला के क्रिकेट स्टेडियम में जिला परशाशन बोकारो स्टील औ आपको बता दें इस मैच के माध्यम से उपस्थिस सभी अधिकारियों और दर्शकों को मद्दान के प्रतिश आगरो किया गया इस क्रिकेट मैच में बोकारो पत्रकार एकादश ने बोकारो स्टील प्लांट को हरा कर खिताब पर कबज़ा जमाया वहीं इस दौरान बोकार बोकारो स्टील के अधिकारी पर जिला प्रशाशन के अधिकारियों ने मैच का आनंद उठाया और बोकारो शहरी और बोकारो स्टील प्लांट के अधिशाशी नरदेशक बी के तिवारी ने कहा कि लोगों को मद्दान में भाग लेना चाहिए और एक मजबूत लोगतंत्र के स्थापना करनी चाहिए इसको लेकर हम लोग जाग रुकता करने के लिए ये मैत्री मैच खेल रहे हैं खबर जारखंड के चत्रा जिले से है जहां पत्थल गड़ा थाना पुलस ने पंधरा लाख रुपए के ब्राउन शुगर और अफीम के साथ एक तसकर को गरफतार किया है ये गरफतारी थाना चेतर के सिंगानी मोड के समीप हुई है आपको बता दें इसकी जानकारी देते हुए अनुवंडल पुलिस पदादिकारी अजे केशरी ने बताया कि पुलिस अधीक्षक विकास पांडे को गुप्त सूचना मिली थी कि सिमरिया थाना चेतर के ललकी माठी की ओर से एक काली रंग के एक्सप्लेशनर प्लस मोटर साइकल से एक व्यक्ती अवैद अफीम लेकर पथल गड़ा सिंगाना की ओर जा रहा था बुकारों से गुजरात काम करने गए किस वर्षी नौजवान युवक अंतुनू घोशाल की मौत हो गई जानकारी के मताबिक मरतक अपने अनिस सहयोगियों के साथ गुजरात के मुर्भी के पास खरतिया इस्थित दवाई फैक्टरी में काम करने गया था आपको बता दें इसी दवरान फैक्टरी की टंकी में सफाई के समय कई लोग बेहोश हो गए और इसी में युवक की मौत हो गई इसके साथ ही बुकारों से गए प्रिंस नाम के सहयोगी ने बताया कि वो भी टंकी में खुसने का काम किया करता था वो भी चोटिल हो गया साथी कंपनी के मैनेजर जबरदस्ती सफाई करने के लिए टंकी के अंदर भीजने का काम किया करते थे जिस कारण ये हादसा हुआ वहीं परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है ब्रतक के पिता का कहना है कि हम डेली का माने खाने वाली व्यक्ती हैं ऐसे में हमारे घर का चिराग बुझ गया हमें मदद भी नहीं की गई जिसके बाद कंपनी ने बाद में मदद करने की बात भी कही है बुकारोस दिला के उपनगर चास थाना के पास एक मिल्क पारलर और एक चाय की दुकान में चोरी हो गई चोरों ने मिल्क पारलर के दुकान का चद्रा तोड़कर दुकान में रखे पनीर, खुआ घी और पैसे की चोरी कर ली जबकि चाए दुकान में रखे बिस्किट, चाए पत्ती सहीत और सामानों की चोरी कर ली गई बता दें कि इस घटना को अंजाम दे कर चोरों ने पुलिस को खुली चेतावनी देने का काम किया और पुलिस की पेट्रोलिंग पर भी सवाल खड़ा कर दिया बता दें कि बकारों से एक अजीबो गरीब मामला सामने आया जहां चोरों ने चाए की दुकान और दूद की दुकान में चोरी की बता दें कि बकारों जिला के उपनगर चास्थाना के पास एक मिल्क पार्लर और एक चाए की दुकान में चोरी की घटना सामने आई जहां चोरों ने मिल्क पारलर के दुकान का चद्रा तोड़कर दुकान में रखे पनीर, खोया घी और पैसे की चोरी कर लिए जबकि चाए दुकान में रखे बिस्कुट और चाए पत्ती सहीत और समानों की चोरी कर ले गए आपको बता दें इस घ जीबो गरीब चोरी की वारदात का मामला सामने आया जहां बुकारों में चास के पास मिल्क पारलर और चाए की दुकान में चोरी की घटना को चोरों ने अंजाम दिया बता दें कि जिस तरीके से घटना की अंजाम दिया गया उसको लेकर हर कोई सत्ते में है क्योंकि न सिर मिल्क पार्लर बलकि चाय की दुकान को भी निशाना बनाया गया और इस दोरान गल्ले में रखे हुए पैसे चाय पत्ती दूट जैसी चीज़ों को चुराया गया बुकारो डीसी के निर्देश पर उत्पाद विभाग को मिली गुप्त सूचना के आधार पर जरी डी हथाना चेतर के ट्रपकादी के नूतन डी गाउं इस्थित एक घर चापे मारी के दौरान अवेद विदेशी शराप के मिनी फैक्टरी का भंडा पोड़ किया गया मौके से उत्पाद विभाग की टीम ने विदेशी शराप विभन ब्रांड 675 पांट सो लीटर तीन ड्रम में तयार रंगीन शराप नौ पानी के जार में 180 लीटर विभन ब्रांड के 4000 लेवल एवं 4000 धकन नकली हेलो ग्राम 500 और केरा में लीटर एक जरकिन से वरामत किया ग गई विद्वत तलाशी के क्रम में चहार दिवारी के अंदर बने एक कमरी एवं जमीन के अंदर शिपाकर गाड़े हुए ड्रम के अंदर बोरे में रखे विदेशी शराब एवं शुशम बरामद हुआ आपको बता दें कि चहापे मारी के क्रम में अभियोगत बसंत महतो नूतन डीह ग्राम निवासी के विरद उत्पात अधिनियम की सुसंगत धाराओं के तहत अभियोग दर्ज किया जा रहा है आपको बता दें कि विभिन विदेशी शराब ब्रैंड के दुकानों पर पुलस द्वारा चापे मारी की गई बता दें पुलस ने मिनी फैक्टरी में चापे मारी की और इस दौरान पुलस ने लगभग विदेशी शराब ब्रैंड के 675 लीटर के तीन ड्रम और कई ब्रैं में चाहर दिवारी के अंदर बने एक कमरे और जमीन के अंदर छिपा कर गाड़े हुए ड्रम के अंदर बोरे में रखे विदेशी शराब और शुशव बरामद किया गया इसके साथ ही छापे मारी के क्रम में अभियोक्त बसंत महतो नूतन डी ग्राम निवासी के खिलाफ उत्पाद अधिनियम की सुसंगत धाराओं के तहत मामले को दर्स किया गया है खबर मद्र प्रदेश चाहे नर्मदा पुरम की रसूलिया चेतर के अंतरगरत आफिसर्स कालोनी में एक मकान में ब्लास्ट होने से उसी परिवार के तीन लोग छुलस गए बता दें कि घायलों को तुरंत जला स्पताल में भरती कराया गया जहां घायलों का इलाज लगातार जारी है भी ब्लास्ट कैसे हुआ इसकी जांच एफसल की टीम लगातार कर रही है महीं घर वाले भी कुछ भी कहने के स्तिती में अभी नहीं है ब्लास्ट इतना तेज था कि घर के बाहर के खिड़कियों के कांच तक फूट गए महीं बातरूम में लगा गेट चोखट सही थी बाहर निकल आया घर का पूरा समान भी अस्तवस्त हो गया बारती रंता पाती केवल राजनीती नहीं बलकि राश्ट नीती पर चलती है पंडित दीन देयाल उपाध्याय डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुकरजी और श्रदे अटल बिहारी वाजपेई के दिखाए रास्ते पर चलते हुए बीजेपी उनके सपनों को साकार कर रही है और आज सत्ता में आकर लोगों की सेवा कर रही है ये कहना है रायपूर लोकसभा से बीजेपी प्रत्याशी ब्रजमोहन अगरवाल का जिन्होंने बीजेपी के 45-वे स्थापना दिवस के अफसर पर केंद्रिय चुनाओ कार्याले पर पंडित दीन देयाल उपाध्याए डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुकरजी के चित्रों पर माल्यारपन कर ध्वजा रोहन किया और सभी को बीजेपी के स्थापना दिवस की हारदिक्षुप कामनाय और बधाई दी इस अफसर पर पाठी कारिकरताओं को समवोधित करते हुए अगरवाल ने कहा कि कश्मीर से धारा 370 का हटाना अयोध्या में प्रभूश्री राम का भव्यमंदिर बनाना देश से तीन तलाग समाप्त करना, CAA लागू करना आदी जिन विचारों को लेकर जनसंग और बीजेपी के स्थापना हुई थी आज यशश्वी प्रधानवंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रत्वों में वो सभी वादे पूरे हो गए हैं आने वाले लोक सभाचनाओं में रायपुर समेत पूरे चत्रसगड की जनता कमल का फूल खिलाएगी और मोदी जी को पुनह प्रधानवंत्री बनाएगी बता दें कि माले आरपन कर और ध्वजा रोहन कर पूरे हर्शोल लास के साथ पार्टी के कारे करताओं ने और बीजेपी के प्रत्याशी ने पार्टी का स्थापना दिवस मनाया बता दें कि ब्रजमोहन अगरवाल ने ध्वजा रोहन किया जो कि इस वक्त रैपूर से बीजेपी के प्रत्याशी हैं और साथी साथ इसके बाद उन्होंने हर्शोर लास के साथ पूरे दफ्तर पर मिठाई बाटी बता दें कि बीजेपी के इस थापना दिवस के अफसर पर उन्होंने ध्वजा रोहन कर कारे करताओं को संबोधत भी किया पूर्वराजसवा सांसच छाया वर्मा ने प्रेस कॉंफरेंस करते हुए कहा कि महिलाओं को सिर्फ धोका देने का काम भारती जंता पाटी ने किया है अपने घोशना पत्र में एक हजार रुपे प्रतिमा देने की बात करने वाली भारती जंता पाटी आज मातर 20 प्रतिशत महिलाओं को पैसा दे रही है चार महावीर जाने के बाद भी सिर्फ एक किष्ट उनके खातों में पहुँची है इस दोरान कॉंग्रस के वरिष्ट नेता धनेंदर शाहू सत्या नारायंड शर्मा सहित कॉंग्रस के तमाम नेतागर इस मौके पर मौझूद रहे खबरों में आगे बढ़ते हूँ आपको बता दूँ कि लोकतंत्र के महापर्व में सभी की भागेदारी सुनिश्ट कर राजनान गाउन लोकसभाचेतर में मद्दान प्रतिशत बढ़ाने के उदेश से जिला प्रशाशन मद्दाता जागरुकता अभियान चलाया जा रहा है इसी कड़ी में कलेक्टरो रेट कार्याले के सामने स्वीप गाडन का निर्मार कर जिला निर्वाचन अधिकारी ने 36 गड़ी में मद्दान करने को लेकर शपत दिलाई सफसर पर कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी संजे अगरवाल ने कहा कि इस तरह के आयूजन के माध्यम से हम मद्दान का प्रतिशत बढ़ा के ना संदेश दे रहे हैं सत्पुड़ा परवत की मैकल पहाडी श्रंखलाओं से घिरे सुर्मेवादियों में इस्तत एतिहासिक भोरम देव मंदिर के प्रांगड में वर्षों से आयूजुद हो रहे भोरम देव महुतसफ की परंपरा को कायम रखने जिला प्रशाशन के तरफ से दो दिवसिये भोरम देव महुतसफ के सांस्कृतिक कारेक्रमों का दीप प्रज्वलित कर मंतरो चार के साथ भगवान भोरम देव की पूजा आर्चना कर वधिबच शुबारम किया गया आपको बता दें कलेक्टर जनमेई जै महुबे सहितम जिला पंचायत सीईओ संदीप अगरवाल और कई प्रशाशनिक अधिकारियों ने दुईप प्रज्वलित कर दो दिवसिये भोरम देव महुतसफ का वधिबच शुबारम किया शुबारम वबसर पर अधिकारियों के पूरे परिवार और दूर दरास के आए ग्रामीर जन भी वहाँ पर उपस्थित रहे बोकारो जिले के बाली डी पेट्रोल पंप से पेट्रोल लेकर निकलने के दौरान बाइक सवार विशाल कुमार सिंग के साथ मारपीट और बाइक समेट पैसे की लूट मामले का पलस ने खुलासा कर दिया है बता दें के पलस ने इस मामले में चास के रहने वाले पूर्व के तीन आरोपियों को गरफतार किया है इसकी जानकारी देते हुए प्रभारी मुख्याले डियस पी आशीश कुमार ने महली ने बताया कि ये घटना पांच अप्रैल को घटित हुई थी और एस पी के निर्देश पर गठित साइटी टीम ने 24 घंटे के अंदर मामले का खुलासा कर दिया और सभी आरोपियों को ग्रफ्तार कर लिया गया है तो फलाल के लिया स्टेट बुलिटन में में साथ बस इतना ही नौशकार